नमस्कार साथियों, Unacademy के NCERT Series में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो अर्थव्यवस्था के साथ साथ जो विज्ञान के खंड हैं उनको भी कवर करना बहुत आवश्यक है, इसलिए उस पाठ्य पुस्तक पर भी हम बात करते चलेंगे और सप्ताह में कोशिश करेंगे एक या दो वीडियो आपको इसके भी मिलते रहें। तो कक्षा सात की पाठ्य पुस्तक है जो अभी हम कंप्लीट करने का प्रयास कर रहे हैं और इसके अंतर्गत जो अध्याय हैं लगभग काफ़ी सारे अध्याय कवर हो चुके हैं। आज हम हैं अध्याय आठ में, अर्थात पादप में जनन। तो पादप में जनन की क्या प्रक्रिया है, महत्वपूर्ण हो जाता है। थोड़ा सा आपका जीव विज्ञान वाला टॉपिक है ये, कौन सा? जीव विज्ञान के अंतर्गत आप पढ़ते हैं और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये आपके पीसीएस एग्जाम के लिए, क्योंकि उसमें सीधे सीधे इस तरह से सवाल बनते रहे हैं। इसके बाद आप पढ़ेंगे अध्याय नौ में गति और समय को, विद्युत धारा और इसके प्रभाव को, प्रकाश को, वन हमारी जीवन रेखा और अपशिष्ट जल की कहानी, ठीक है, या जो चैप्टर अभी रह जाएंगे फिर उनको हम पूरा करेंगे। तो पादप में जनन का जो आपका टॉपिक आठ है, यानी आपका जो अध्याय आठ है, वो कई तरह की बातें बताता है, ठीक है, जैसे कि लैंगिक जनन क्या होता है, अलैंगिक जनन क्या होता है, पादपों में किस तरह से मुकुलन होता है, किस तरह से प्रकीर्णन होता है, किस तरह से बीजों का निर्माण होता है, बीजों का किस तरह से फैलाव होता है। तो कई सारी ऐसी चीजें हैं जो इस पुस्तक में बहुत ही बेसिक तरीके से बताई गई है, ठीक है। तो आपने अक्सर वंश या प्रजाति को बनाए रखने के लिए एक शब्द का नाम सुना होगा जिसको जनन कहते हैं, ठीक है। तो किसी भी पादप अर्थात किसी भी पौधे में और किसी भी तरह के जीव में, ठीक है, क्या आवश्यक है? जनन की प्रक्रिया का होना। तो जनन की जो प्रक्रिया है उसका मूल अर्थ है अपने समान संतति उत्पन्न करना या अपने समान अपने वंश को आगे बढ़ाने के लिए कुछ जन्म देना, है ना। तो जब भी आपने देखा है कि जीवों में भी बच्चों का जन्म होता है, इसी तरह पादपों में भी नए पौधों की वृद्धि के लिए अलग-अलग तरह की प्रजनन प्रक्रियाएं होती हैं। कक्षा छह में आपने अध्याय छह में पढ़ा हुआ है कि सभी जीव अपने समान जीवों को उत्पन्न कर सकते हैं और इसे क्या कहते हैं? जनन कहते हैं। यानी माता-पिता के द्वारा अपने ही समान संतति उत्पन्न करना, अपने ही समान किसी अपनी संतान को उत्पन्न, उत्पन्न करना जनन कहलाता है। लेकिन अगर आप देखोगे पादपों में, तो पादप जनन कैसे करते हैं ये आपको इस पुस्तक में बताया गया है, ठीक है। तो आप पढ़ोगे कि लैंगिक जनन, क्या लैंगिक जनन में नए पादप जो होते हैं, नए जो पौधे होते हैं वो बीजों से प्राप्त होते हैं, ठीक है। जबकि अलैंगिक जनन में जो नए पादप हैं वो बीजों अथवा बीजाणुओं के उपयोग के बिना ही उगाए जाते हैं। दो बातें यहाँ पर आपको स्पष्ट हो गई कि लैंगिक जनन में बीजों का बनना आवश्यक है, है ना। लैंगिक जनन में जो नई संतति या नए पौधे उत्पन्न होंगे उसके लिए बीज बनेंगे। और अलैंगिक जनन में क्या होगा कि बीज नहीं बनेंगे, किसी अन्य विधि से ही पौधे उपजाए जा सकते हैं। तो बहुत सारे शब्द हैं आज की इस पुस्तक में, बहुत सारे शब्द हैं जो आपको सीखने हैं, जैसे कि अलैंगिक जनन किसे कहते हैं, मुकुलन क्या है, भ्रूण किसे कहेंगे, प्रकीर्णन की प्रक्रिया क्या है, निषेचन कैसे होता है, खंडन किसे कहते हैं, युग्मक क्या है, है ना, बीजांड किसे कहेंगे, परागण किस तरह से होता है, आपने पराग कणों के बारे में सुना होगा, है ना, पराग कण। और पृथ्वी पर मौजूद एक सबसे प्रमुख प्रक्रिया प्रक्रिया का ये भाग है परागण, तो इसको भी जानिएगा परागण किसे कहते हैं और होता कैसे। फिर लैंगिक जनन की क्या प्रक्रिया है, इसमें बीजाणु किसे कहते हैं, बीजाणु धानी क्या है, पराग कोश किसे कहते हैं, कायिक प्रवर्धन युग्मनज, इसी तरह पराग कण क्या होते हैं। देखिए परागण एक बात है और पराग कण दूसरी बात है। पराग कणों के माध्यम से होने वाली प्रक्रिया परागण कहलाती है। तो छोटे छोटे टेक्निकल अंतर भी हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। अगले दो शब्द और आएंगे, स्त्री केसर और पुंकेसर, अर्थात जो पुष्पों को आप देखते हैं यानी फूलों को देखते हैं, फूल केवल एक तरीके से सुंदरता के लिए ही नहीं है, केवल दिखावे के लिए ही नहीं है, वो इंसानों के लिए सजावट का माध्यम हो सकते हैं, लेकिन पौधे के लिए जनन का एक बहुत महत्वपूर्ण भाग होते हैं, है ना। तो उनके बारे में भी आप थोड़ा वैज्ञानिक तरीके से आप सीखेंगे कि पुष्पों को आज तक आपने जिस तरह से सोचा था या उसको देखा था, उसका जो वास्तविक कार्य है वो काफी अलग है। तो जनन की क्या-क्या विधियां हो सकती हैं, सबसे पहले यहाँ से हम बात करना शुरू करते हैं। तो आपको पता है कि पौधे की संरचना पर अगर आप थोड़ा ध्यान देंगे तो उसमें आपको क्या-क्या चीजें दिखती हैं। आपको दिखता है सबसे पहले उसके निचले भाग में उसकी जड़ें, क्या दिखती हैं, जड़ें। इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं मूल, मूल भी कहते हैं ना, मूल अर्थात जड़ें। फिर आपको मिलता है वहां पर तना, क्या मिलता है, तना, ठीक है। उसके बाद जब आप और आगे बढ़ते हैं टहनियों पर तो फिर आपको क्या मिलती हैं, पत्तियां। क्या मिलती हैं, पत्तियां मिलती हैं। तो ये जो पादप है, अब ये जो एक किसी भी पादप की एक संरचना है, इसको आप क्या कहते हो कि ये जो पूरी संरचना मैंने अभी आपको बताई, ये है कायिक संरचना। कौन सी संरचना, कायिक संरचना। कायिक संरचना का अर्थ क्या होता है, किसी भी पौधे की काया से संबंधित, अर्थात उसके पूरे शरीर और बाहरी आवरण जो आपको दिखता है उसकी संरचना। तो वृद्धि की निश्चित अवधि के बाद जब भी कोई पौधा एक निश्चित अवधि तक वृद्धि कर लेता है तो उसमें अधिकांश आपको दिखता है कि पुष्प खिल जाते हैं, है ना, तो उसमें फूल निकलने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि बसंत ऋतु में अगर आप देखोगे तो आम के वृक्षों में अक्सर फूल निकलते हैं, ठीक है, और यही पुष्प जो है, यही फूल जो है, बाद में आम के उन रसीले फलों को बना देते हैं जो जिनका आनंद हम लोग बाद में गर्मियों के समय में लेते हैं।
हम फलों को खा लेते हैं और फलों के भीतर मौजूद गुठलियों को फेंक देते हैं, यानी अर्थात आप बीजों को फेंक देते हैं। गुठली क्या है उसमें? बीज है उसका, है ना। अब वो बीज जो आपने फेंक दिया वो अंकुरित होकर एक नया पौधा बना देगा, है ना। वो क्या करेगा? अंकुरित होकर नया पौधा बना देगा। अगर ऐसा है तो पादप में फिर पुष्पों की भूमिका क्या होती? क्योंकि बीज क्या था? बीज तो वो गुठली थी, अब वहां पर पुष्प क्यों आए थे? तो आप ये बात समझिए कि पुष्प दरअसल पादप में जनन का कार्य करते हैं। क्या करते हैं? पुष्पों का कार्य पादपों के अंतर्गत जनन का होता है। मैं एक बार लिख देता हूं, पुष्प बेसिकली जनन के कार्य से संबंधित होते हैं, या आप ये भी कह सकते हो कि कोई भी पुष्प पादप में जनन अंग होते हैं, ठीक है। तो किसी पुष्प में केवल नर जनन अंग या मादा जनन अंग या दोनों ही मौजूद हो सकते हैं। अब ये टेक्निकल बात है, याद रखिएगा, तो नर हो सकते हैं या मादा हो सकते हैं या दोनों ही जनन अंग हो सकते हैं। अब पादप जो है, पादप अर्थात पौधे, है ना, पादप जब मैं कहता हूं हमेशा उसका अर्थ पौधों से निकालना है। तो पौधे अनेक विधियों के द्वारा नई जो संतति है उसको उत्पन्न कर सकते हैं। अब मैं जानबूझकर टेक्निकल शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि जो आपके सामने प्रश्न बनेंगे वो ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल करते हुए बनेंगे, ठीक है। तो जनन बेसिकली दो प्रकार से होता है, मैंने आपको पीछे क्या बताया, एक होता है लैंगिक जनन और दूसरा होता है अलैंगिक जनन, ठीक है। तो अलैंगिक जनन में जो पादप है वो बिना बीजों को उत्पन्न किए हुए नए तरह के पादपों को उत्पन्न कर सकता है, जबकि लैंगिक जनन में जो पादप है वो बीजों से प्राप्त होगा, ठीक है। ये बात अब आपको स्पष्ट हो गई होगी। देखिए यहाँ लिखा हुआ है अलैंगिक जनन में नए पादप बीजों अथवा बीजाणुओं के उपयोग के बिना ही उगाए जाते हैं। इसकी देखिए एक और प्रक्रिया है, क्या है? कायिक प्रवर्धन। आइए, कायिक प्रवर्धन पौधे को उपजाने की एक प्रक्रिया है, नए पौधे को बनाने की एक प्रक्रिया है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि कायिक प्रवर्धन की जो विधि है, है ना, कायिक से अर्थ है किसी पौधे की कायिक संरचना, प्रवर्धन का अर्थ है उसको बढ़ाना, है ना। तो अगर किसी पौधे की नई संरचना बनाकर उसकी वृद्धि करानी है तो ये किस तरह के जनन के अंतर्गत आता है? तो ये एक प्रकार का अलैंगिक जनन है। क्या है? अलैंगिक जनन है, जिसमें किसी पौधे पौधे के या पादप के मूल अर्थात जड़, मूल अर्थात उसकी जड़ का इस्तेमाल करके, उसके तने का इस्तेमाल करके, है ना, या उसके अंतर्गत जो पत्तियां हैं पत्तियों का इस्तेमाल करके, या जो कली है किसी नए पुष्प की, है ना, नए पुष्प को बनाने के लिए कली है, उसको मुकुल कहते हैं। क्या कहते हैं? मुकुल कहते हैं। इसका उपयोग किया जा सकता है। यानी इस तरह के किसी भी कायिक अंग का इस्तेमाल करके जब नया पादप प्राप्त किया जाता है तो आप कहते हैं कि ये क्या है? कायिक प्रवर्धन। क्योंकि इस प्रक्रिया में पौधे के किसी ना किसी शरीर के हिस्से का आप उपयोग करते हो, है ना। जब आप शरीर के हिस्से का उपयोग करोगे तो इसको कहा जाएगा कायिक प्रवर्धन, ठीक है।
जैसे कि मैं आपको उदाहरण देता हूँ कि अगर आप किसी गुलाब के पौधे में, है ना, गुलाब या चंपा का एक पौधा होता है, उसकी शाखा से उसके पर्व संधि के पास से काटिए। किससे काटिए? पर्व संधि। अब एक जो शब्द है पर्व संधि, पर्व संधि का क्या मतलब होता है? जहाँ से कोई नई पत्ती निकलने वाली हो, जैसे ये है या ये इस हिस्से को यहाँ पर दिखाया गया है, इसको थोड़ा बड़ा करके देखें तो इस तरह से ये क्या है, पर्व संधि का हिस्सा है। अब पर्व संधि को जब आप यहाँ पर काटोगे, ठीक है, इसके टुकड़े को क्या कहते हैं? कलम कहते हैं। क्या कहते हैं? कलम कहते हैं। अब आप इस कलम को ले जाकर के मिट्टी के अंदर दबा दो। जब आप इसे मिट्टी के अंदर दबाओगे और कुछ दिन पानी देते रहोगे तो आपको दिखाई देगा कि कुछ दिन के बाद ये बढ़ने लगी है, है ना, और इसके अंदर से क्या होने लगा है, एक नया पौधा बनकर के तैयार होने लगा है, नई पत्तियाँ आने लगी हैं, नीचे जड़ों का निर्माण होने लगा है, ठीक है। इसी तरह अगर आप चाहो तो मनी प्लांट एक पौधा होता है, कौन सा? मनी प्लांट। मनी प्लांट को भी अगर आप पानी में डालकर रख दोगे तो आपको दिखाई देगा जिस बर्तन में आपने उसको रखा है, फिर उसके अंदर उसने बहुत सारी जड़ों को बनाना शुरू कर दिया है। और कुछ इस तरह से सजावटी पौधा होता है मनी प्लांट, जो लोगों के घरों में लगा होता है, आपने देखा होगा, हो सकता है आपके घर में भी लगा रहा हो। तो आपने पुष्प कलिकाओं से पुष्पों को खिलते देखा होगा, ठीक है। पुष्प कलिका क्या है? जो एक छोटी सी नए फूल को उगाने वाली एक तरह से कली आ जाती है, इस तरह से कली आ जाती है और बाद में फिर वही नया फूल खिला देती है, है ना। इसके अलावा आपने पत्तियों के कक्ष में, अर्थात यहाँ जो पर्व संधि का मैंने इस्तेमाल किया है, तो यहाँ पर भी कई सारी कलिकाएँ होती हैं, ठीक है। ये जो कलिकाएँ हैं ये अंकुर के रूप में डेवलप हो जाती हैं और इनको क्या कहते हैं? कायिक कलिकाएँ। क्या कहते हैं? कायिक। जहाँ पर भी कायिक शब्द का इस्तेमाल हो, इस बात को याद रखिएगा कि इसका मतलब किसी उस किसी भी पादप या किसी जीव के शरीर से होता है, ठीक है। तो कली में एक छोटा सा तना है जिसके चारों ओर अमेच्योर पत्तियाँ हैं, जैसे आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे आपको आलू में दिख रहा है कि आलू से क्या उग रही है, कई सारे छोटे छोटे तने निकल रहे हैं, उसमें छोटी छोटी सी पत्तियाँ लगी हुई हैं, है ना, पत्तियाँ लगी हुई हैं। तो आप क्या कहोगे इन्हें कि कली में अमेच्योर कायिक कलिकाएँ मौजूद हैं। तो ये जो कायिक कलिकाएँ हैं ये नए पौधे को जन्म दे सकती हैं। क्या कर सकती हैं? नए पौधे को जन्म दे सकती हैं। इसी तरह आपको अदरक के अंदर कुछ चीजें ऐसी दिखाई देंगी, यानी अगर आप इन कायिक कलिकाओं वाले हिस्सों को कई भागों में काट दें, ठीक है, जिसमें हर एक हिस्से में कलिका लगी हो और आप इसको मिट्टी के अंदर दबा दें, तो आपको दिखाई देगा कि कुछ दिनों के बाद इसके नीचे अंकुरित होना ये शुरू हो जाएगा और जड़ें निकलने लग जाएँगी, ठीक है। तो याद रखिएगा इस बात को। तो ब्रायोफिलम यानी पत्थर चट्टा नाम का एक पौधा होता है, क्या कहते हैं? ब्रायोफिलम, या इसे ही कहते हैं पत्थर चट्टा। तो पत्थर चट्टा पत्ती के किनारे के गर्त में उसमें कलिकाएँ होती हैं। अगर इस पौधे की पत्ती, अगर इस पौधे की पत्ती गीली मिट्टी में गिर जाए, है ना, तो उसमें से प्रत्येक पौधा या प्रत्येक जो कली है वो नए पौधे को जन्म दे सकती है, ठीक है। तो कुछ पादपों की जड़ें भी नए पादपों को जन्म दे सकती है। जैसे आपने शकरकंद का उदाहरण देखा है, क्या? शकरकंद, शकरकंद की जो जड़ें हैं उससे नया पौधा बन सकता है, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पर दिखाया गया है ब्रायोफिलम की पत्तियों के किनारे पर कलिकाएँ होती हैं इस तरह से। अगर ये कलिकाएँ किसी मिट्टी में गिर जाएँ तो नए पादप को बना सकती हैं। इसके अलावा आपने कैक्टस के बारे में सुना है, तो कैक्टस जैसे जो पादप होते हैं उनके भाग जो मुख्य पादप से अलग हो जाते हैं वो भी नए पादप को जन्म दे सकते हैं। जैसे कैक्टस का पौधा है, ठीक है, आपने इस तरह से लगा हुआ है और आपने उसके एक हिस्से को अलग कर लिया उससे और इसको काट करके जमीन में लगा दिया या किसी मिट्टी में दबा दिया, तो इससे भी नया पौधा बन सकता है। तो आपने सीखा कि कायिक प्रवर्धन एक तकनीक है, है ना। तो कायिक प्रवर्धन के जरिए इसका लाभ क्या होता है कि पौधों को कम समय में उगाया जा सकता है। क्या कर सकते हैं हम? पौधों को कम समय में उगा सकते हैं। इसके अलावा बीजों से आप जिन पौधों को उगाते हैं उनकी तुलना में जो कायिक प्रवर्धन से उगाए गए पौधे हैं उनमें पुष्प जल्दी आ जाते हैं, यानी वो जल्दी मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि नए पादप जनक पादप की एग्जैक्ट प्रतिलिपि होते हैं, यानी अगर आपने कायिक प्रवर्धन के जरिए जो भी पौधे उगाए हैं वो क्या होंगे, एकदम उसकी प्रतिलिपि होंगे, अर्थात उसकी जेरोक्स होंगे या फोटोकॉपी होंगे या उसी की कॉपी होंगे। अगला क्या है, बीज। तो बीजों में आपको पता है कि बीज कैसे बनते हैं, लैंगिक जनन से, अर्थात यहाँ पर नर और मादा दोनों के गुण मौजूद होंगे, वो मिलकर के नया युग्मक बनाते हैं, ठीक है। तो दोनों ही जनक के गुण होंगे, ऐसे में जो बीज है वो उत्पन्न होगा और उसके गुण अलग-अलग तरह से दिखाई देंगे, है ना। यानी क्रॉस किया हुआ एक नया जीव या नया पादप का जन्म होना। इसमें जो अगला शब्द है वो है मुकुलन, ठीक है। तो मुकुलन के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो आपने यीस्ट के बारे में पढ़ा होगा। किसके बारे में? यीस्ट के बारे में पढ़ा है। यीस्ट का उपयोग करके ब्रेड वगैरह बनाई जाती है, ठीक है। तो यीस्ट को अक्सर सूक्ष्मदर्शी के द्वारा ही आप देख सकते हैं। इसके लिए अगर पर्याप्त पोषण कहीं पर मौजूद हो, कहीं पर पर्याप्त पोषण हो, तो यीस्ट, अगर आपने यीस्ट की कोशिकाएँ डाली हैं तो वो बहुत जल्दी वृद्धि कर सकती हैं, है ना, अर्थात जनन करने लग जाती हैं। तो आपको ये याद रखना है कि जो यीस्ट है वो सिंगल सेल होती है। क्या होती है? एकल कोशिका होती है।
या यीस्ट एक कोशिकीय जीव होते हैं। तो जनन कैसे करते हैं? अब मान लीजिए आप किसी बर्तन में, है ना, थोड़ा सा यीस्ट का पाउडर कहीं से ला करके डाल दो और उसमें थोड़ा पानी डाल दो और फिर थोड़ी चीनी डाल दो, फिर आपको दिखाई देगा यीस्ट कोशिकाएँ कुछ इस तरह से मौजूद होंगी। उसके बाद यहाँ पर एक अलग से बड निकलने लगेगा, इसको कहेंगे मुकुलन, ठीक है। और ये मुकुल जो निकलेगा कुछ समय के बाद इस कोशिका से अलग होकर के कुछ दिनों के बाद या कुछ समय के बाद बड़ा हो जाएगा और परिपक्व कोशिका, मैच्योर कोशिका में बदल जाएगा। क्या होगा? मैच्योर कोशिका में बदल जाएगा और फिर अपने ही समान दूसरी कोशिका को फिर से जन्म देने लगेगा। इसमें नए मुकुल फिर से निकलने लग जाएंगे। तब आपको समझ में आ गया कि ये इसी तरह मुकुलन के जरिए काफी तेजी से अपनी संख्या को बढ़ाता रहेगा और यीस्ट की जो कोशिकाएं हैं काफी ज्यादा फिर वहां पर मौजूद हो जाएंगी। इसी तरह आप अगला देखो, इसको कहते हैं खंडन विधि। क्या कहते हैं? खंडन विधि। तो आपने तालाबों में या घरों में अगर कभी पानी भर गया हो तो आप देखते हो जलाशयों में अक्सर हरे रंग की कुछ फिसलनदार तैरते हुए आपको कुछ फूल या पेड़ पौधे जैसी संरचनाएं दिखती हैं, है ना। आप देखते हो तालाब के ऊपर काई लग जाती है, सीधे सीधे अगर उसको कहा जाए तो आप क्या कहते हो उसको, काई लग गई है। ये बेसिकली क्या होते हैं? ये होते हैं शैवाल। क्या होते हैं? शैवाल होते हैं। तो जब कहीं पर, जब किसी जल में पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ने लग जाती है, क्या होती है? पोषक तत्वों की मात्रा बढ़ने लग जाती है, तब शैवालों को वृद्धि करने के लिए मौका मिलता है। तब शैवालों की वृद्धि काफी तेजी से होने लग जाती है। तो शैवाल दरअसल अपनी वृद्धि करने के लिए खंडन द्वारा गुणन करते हैं। किसके द्वारा? खंडन के द्वारा ये गुणन करते हैं। तो ये जो खंड है, मान लीजिए ये आपके सामने एक टुकड़ा दिया हुआ है शैवाल का, ठीक है, ये क्या होगा, दो टुकड़ों में बदल गया, खंड ए और खंड बी। तो आपको समझ में आया कि जो खंड या टुकड़े हैं ये नए जीवों में बदल जाते हैं, इससे शैवालों की वृद्धि होने लग जाती है। आपको दिखेगा कि एक समय थोड़े से शैवाल थे और कुछ समय के बाद वो शैवाल पूरे के पूरे तालाब में फैल गए हैं, ठीक है। तो एक निश्चित समय के बाद जो शैवाल है वो पूरे के पूरे आपके जल क्षेत्र को या तालाब को कवर कर लेते हैं, ठीक है। अब इसमें आपका अगला जो टॉपिक है वो है बीजाणुओं का निर्माण होना। क्या होना? बीजाणुओं का निर्माण होना। तो आपने इसके चैप्टर वन में कुछ पढ़ा था, याद है आपको? चैप्टर वन में आपने पढ़ा था कि अगर किसी ब्रेड का टुकड़ा है, क्या है? ब्रेड का टुकड़ा है, और वो काफी समय तक खुले समय या खुले स्थान में रखा है, वायु की उपस्थिति में रखा हुआ है, तो कुछ समय के बाद वायु में उपस्थित जो बीजाणु है उससे क्या बनने लग जाएगा, वहां कवक उग जाएंगे, ठीक है। और कवक क्या करते हैं, इस तरह से उसमें कुछ रुई जैसी संरचना का निर्माण कर देते हैं। इसको आप क्या कहते हैं, फफूंद, कि फफूंद लग गई है किसी चीज में। जब फफूंद लग जाएगी तो इसको सड़ाना शुरू कर देगा, काफी गीला करना शुरू कर देगा और फिर कुछ समय के बाद इसको विघटित करना शुरू कर देगा।
अभी जो बीजा, बीजाणु यहाँ से निकले, अब आपको पता है कि ये बीजाणु उस पूरी हवा में अलग अलग स्थानों पर हवा के माध्यम से तैरते रहेंगे, क्योंकि बहुत हल्के होते हैं और लंबी दूरी तक जा सकते हैं। तो जो बीजाणु हैं वो अलैंगिक जनन करते हैं। तो प्रत्येक बीजाणु के लिए अगर आप देखोगे तो टेम्परेचर बहुत अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, ना ही नमी की मात्रा कम होनी चाहिए। तो नमी पर्याप्त हो और टेम्परेचर एवरेज हो। अगर ऐसा ना हुआ तो क्या होगा, प्रतिकूल परिस्थिति हो जाएगी। तो ऐसी किसी भी प्रतिकूल परिस्थिति को झेलने के लिए उन बीजाणुओं के पास एक आवरण होता है। क्या होता है, बीजाणुओं को एक आवरण से ढक दिया जाता है ताकि वो लंबे समय तक जीवित रह सकें। क्या रह सकें, जीवित रह सकें। और अनुकूल परिस्थितियां बनने पर फिर ये बीजाणु अंकुरित होते हैं और फिर नए जीवों में विकसित हो जाते हैं। तो आपने एक पौधे का नाम सुना होगा, मॉस या फिर फर्न, ठीक है। तो मॉस या फर्न जैसे पादप हैं, उनमें जो जनन है वो बीजाणुओं के द्वारा होता है। अब आपको क्लियर हो गया कि अलैंगिक जनन की क्या-क्या विधियां हो सकती हैं। अब बढ़ते हैं लैंगिक जनन की ओर कि आखिरकार लैंगिक जनन की क्या प्रक्रिया होती है या किन संरचनाओं के माध्यम से ये प्रक्रिया पूरी होती है। तो आपने पुष्प की संरचना, किसकी संरचना, पुष्प की संरचना पिछली क्लासेस में पढ़ी है। तो आपको पता है कि जो पुष्प होते हैं वो पादप के क्या होते हैं, जनन अंग होते हैं। और इसमें क्या-क्या चीजें होती है, इसमें एक होता है पुंकेसर और दूसरा होता है स्त्री केसर। जो पुंकेसर है इसको कहेंगे नर जनन अंग और जो स्त्री केसर है इसको कहेंगे मादा जनन अंग। तो अभी मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसे पुष्प हो सकते हैं, है ना, जिनमें केवल पुंकेसर हो, जिनमें केवल पुंकेसर हो। कुछ ऐसे हो सकते हैं जिनमें केवल स्त्री केसर हो, ये वाला हो। तो ऐसे पौधे जिनमें केवल पुंकेसर है या केवल स्त्री केसर है उनको कहते हैं एक लिंगी पुष्प। क्या कहते हैं, एक लिंगी पुष्प। और जिन पुष्पों में पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों ही मौजूद होता है उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं द्विलिंगी पुष्प। क्या कहते हैं, द्विलिंगी पुष्प। तो मक्का, पपीता और ककड़ी या खीरे के पौधे में, ठीक है, जैसे मक्का, पपीता, ककड़ी या खीरा अगर आप देखते हो तो इनमें एक लिंगी पुष्प होते हैं। क्या होते हैं, एक लिंगी पुष्प होते हैं। जबकि सरसों में, गुलाब में और पिटूनिया जैसे पौधों में द्विलिंगी पुष्प पाए जाते हैं। अब समझिए, यहाँ देखिए आपके सामने एक पुष्प की संरचना दी हुई है। तो पुष्प में अगर आप कई तरह के भागों को देखते हो तो एक भाग है पुंकेसर, जो इस तरह से आपको दिखाई देगा। तो इसमें देखिए परागकोश है और पुतंतु है। दूसरा आपको दिख रहा है स्त्री केसर। तो इसमें क्या-क्या भाग है, स्त्री केसर में पुष्प को कैसे आप पहचानोगे, तो जो बीच का हिस्सा होता है, जैसे गुड़हल में आप देखते हो, है ना, गुड़हल को अगर आप गुड़हल के पुष्प को उसकी पत्तियां हटा दोगे तो आपको बीच में ये हिस्सा मिलेगा जहां पर बीजांड होंगे और अंडाशय होंगे, वर्तिका और वर्तिकाग्र होंगे। ये चार शब्द याद रखिएगा जो कि स्त्री केसर के भाग हैं। और परागकोश और पुतंतु आपके पुंकेसर के भाग हैं। तो जो दोनों ही हिस्से होते हैं, अब आप ये पूछ सकते हो कि सर ये दोनों ही होते कहाँ हैं। मान लीजिए कोई एक पौधा है, ठीक है, क्या है, एक पौधा है, ऐसा हो सकता है कि उसके भीतर पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों ही मौजूद हों, ठीक है, अलग-अलग पुष्पों में। वहीं ऐसा भी हो सकता है कि ये दोनों भाग अलग-अलग तरह के पौधों से मिलकर के आए। तो आपको पुंकेसर के अंदर परागकोश और तंतु को भी पहचानना आना चाहिए जो नर युग्मकों को बनाते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, स्त्री केसर में वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय होते हैं। अंडाशय में एक या एक से ज्यादा बीजांड होते हैं और लैंगिक जनन में नर और मादा युग्मकों से युग्मनज बनता है। आपको क्लियर हो गया कि लैंगिक जनन में युग्मनज का निर्माण होता है। इसी में जो अगला पॉइंट है वो है परागण का। तो इसको समझ लीजिए कि परागण क्या होता है। सामान्यतः आपको पता है कि पराग कणों में सुरक्षात्मक आवरण बना होता है ताकि पौधों में लगे हुए, पौधों में जो पुष्प है उसमें लगे हुए जो पराग कण है, है ना, वो सूख ना जाए। अब मान लीजिए दिन भर धूप पड़ रही है उस पौधे पर और ये सभी परागकण अगर सूख जाएंगे तो फिर उसका कोई लाभ नहीं होगा, ठीक है। परागकण बहुत हल्के होते हैं। कैसे होते हैं? बहुत हल्के होते हैं, तो वायु अथवा जल के द्वारा बह भी सकते हैं। जैसे ही हवा आई और फूल में ये टकराएगी और फिर उड़ करके अलग-अलग स्थानों में जाकर गिर जाएंगे, या गिर करके किसी जलीय स्थान पर पहुंच गए या किसी नदी में पहुंच गए, वहां से बहते हुए अन्य जगहों पर पहुंच जाएंगे। अब एक और तरीका ये होता है कि इन पुष्पों पर जो कीड़े बैठते हैं, जैसे मधुमक्खियां बैठती हैं, मक्खियां बैठती हैं, इनके शरीर पर ये परागकण चिपक जाते हैं। जब ये जब ये कीड़े जाकर उसी तरह के किसी दूसरे पुष्प पर बैठेंगे तो पुष्प के वर्तिकाग्र पर कुछ परागकण गिर जाते हैं, ठीक है। जब परागकणों का परागकोश से पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण होता है, अब ये जो परागकण है, क्या है, परागकण है, जब ये गिरे उस वर्तिकाग्र पर, उड़ करके किसी जीव के शरीर से पहुंच गए, तो फिर आप क्या कहोगे, इसे क्या कहा जाएगा, स्थानांतरण को कहेंगे परागण हो गया। तो आपको पता है परागण करने वाले जीवों में मधुमक्खी एक प्रमुख जीव है। कौन सी है? मधुमक्खी एक प्रमुख जीव है परागण करने वाले जीवों के अंतर्गत। इसलिए हम कहते हैं कि मधुमक्खियां अगर हमारे परिवेश में मौजूद हैं तो इससे स्वस्थ परिवेश डेवलप हो रहा है। दूसरा क्या है, तितलियां, इसी तरह भंवरे, इसी तरह मक्खियां, ये सब क्या है, परागण में योगदान देती हैं। अगर परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं जिस पुष्प से वो आए हैं, तो उसे क्या कहते हैं, उसको कहते हैं स्वपरागण। क्या कहते हैं, स्वपरागण।
याद रखिएगा छोटे छोटे से टेक्निकल शब्द हैं, इन पर ही प्रश्न पूछा जा सकता है, कोई स्टेटमेंट बना दिया जाएगा कि आखिरकार स्वपरागण किसे कहते हैं। अगर परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं तो इसको कहते हैं स्वपरागण। और वहीं पर इस बात को भी याद रखिएगा कि अगर जो पुष्प है, है ना, उसके परागकण उसी पादप के किसी अन्य पुष्प के ऊपर गिरते हैं, किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिरते हैं, तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं परपरागण। क्या कहते हैं? पर परागण। तो आपने उस चित्र में देखा है कि किस तरह से परागण की प्रक्रिया होती है। चलिए अब आते हैं निषेचन पर। निषेचन क्या है? नर और मादा युग्मकों के युग्मन द्वारा बनी कोई कोशिका युग्मनज कहलाती है। कैसे? नर युग्मक और मादा युग्मक, इनसे जो नई कोशिका का निर्माण होगा इसे क्या कहेंगे? युग्मनज। तो अगर आपके सामने कोई एक शब्द लिख करके आ जाए कि युग्मनज क्या होता है, तो याद रखिएगा नर युग्मक और मादा युग्मक से बनने वाली जो संतति कोशिका है वो युग्मनज कहलाती है। तो युग्मनज बनाने के लिए नर और मादा युग्मकों के युग्मन का प्रक्रम निषेचन कहलाता है। यानी इन दोनों की कोशिकाएँ जब मिलकर के नया युग्म बनाएँगी तो इसको क्या कहेंगे? निषेचन कहेंगे। ठीक है, जो युग्मनज है वो भ्रूण में विकसित होते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है निषेचन की प्रक्रिया या युग्मक का निर्माण। तो यहाँ कौन सी अंड कोशिका है, और अंड कोशिका में पराग कण जब अंकुरित होगा इस तरह से, ठीक है, तो पराग नली के माध्यम से अंदर चला जाएगा और फिर जाकर के अंड कोशिका से मिल जाएगा और एक तरह से जो नया युग्मनज है उसका निर्माण यहाँ पर होना शुरू हो जाएगा, नया युग्मनज विकसित हो जाएगा। इसके बाद आप देखोगे फल और बीज का विकास कैसे होता है। क्या फल और बीज का विकास कैसे होता है? तो जब निषेचन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो अंडाशय फल में विकसित हो जाता है। जो अंडाशय है वही फिर बाद में फल बन जाता है। क्या बन जाता है? फल। जबकि पुष्प के बाकी के भाग जो होते हैं, जैसे आप देखते हो कि किसी भी पुष्प में, है ना, क्या होती हैं? पत्तियाँ होती हैं। बाकी के भाग मुरझाकर गिर जाते हैं और मैच्योर हो जाने पर जो अंडाशय है वो फल के रूप में डेवलप हो जाता है। अभी आप देखते हो कि कुछ समय तक आपको आम के पेड़ का अगर हम उदाहरण ले लें तो आम के पेड़ में फूल दिखते हैं, फिर बाद में वो सभी फूल गायब हो जाते हैं और वहाँ पर क्या लग जाते हैं? फल लग जाते हैं। तो फल किस प्रोसेस से बन रहा है? इसी प्रोसेस से बन रहा है। तो बीजांड से बीज विकसित होते हैं, ठीक है। बीज में एक भ्रूण होता है जो सुरक्षात्मक बीजावरण के अंदर रहता है। कुछ फल गूदेदार और रसीले होते हैं जैसे आम, है ना, और सेब और संतरा, जबकि कुछ फल कैसे होते हैं? कठोर होते हैं जैसे बादाम और अखरोट। तो अलग-अलग तरह के बीजों का निर्माण होता है जो कि बाद में अलग-अलग तरह के फलों में विकसित हो जाते हैं।
जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाया गया है कि सेब के भाग, जैसे सेब के बीज यहाँ आपको दिख रहे हैं ना, इसी तरह बादाम किसमें है, इस गिरी के अंदर बादाम मौजूद है। अब आपने एक शब्द और पढ़ा है, बीजों का प्रकीर्णन किसे कहते हैं, बीजों का प्रकीर्णन किसे कहते हैं। तो आपको पता है कि प्रकृति में एक ही प्रकार के पादप अलग अलग स्थानों पर उगे होते हैं। आपको दिख रहा है कि एक बगीचा है जहां पर आम के पेड़ लगे हैं और कई सारे लगे हैं, है ना। तो बीजों के अलग अलग स्थानों पर पहुंचने के चलते कोई आम का फल यहाँ आकर गिरा होगा, कोई आम की गुठली यहाँ आकर गिरी होगी, तो क्या कहेंगे कि अलग अलग स्थानों पर गिरने के चलते जो पौधे हैं वो अलग अलग क्षेत्रों में मौजूद है। इसको क्या कहते हैं, प्रकीर्णन कहते हैं। बीजों का एक स्थान से अलग अलग स्थानों पर या भिन्न स्थानों पर गिरना प्रकीर्णन कहलाता है। आप एक बार ये सोच करके देखो कि सारे बीज, है ना, सारे बीज एक ही स्थान पर गिर गए, वो इतना सा स्थान था, वहीं पर सारे बीज गिर गए मिट्टी में। तो क्या होगा, एक ही स्थान पर जब गिरेंगे तो एक ही स्थान पर उगेंगे। अब यहाँ क्या होगा, प्रतिस्पर्धा शुरू हो जाएगी। किस चीज की, पोषक तत्वों की, सूर्य के प्रकाश की। कुछ नए पौधे उग पाएंगे, कुछ पौधे नहीं उग पाएंगे, कुछ विकसित हो पाएंगे, कुछ स्वस्थ पादप बन पाएंगे, कुछ वहीं पर मर जाएंगे। तो बीजों का अगर प्रकीर्णन हो जाएगा, अर्थात ये बीज कोई यहाँ आकर गिरा, कोई यहाँ आकर गिरा, तो इसका फिर क्या होगा, लाभ मिलेगा, क्योंकि जो पौधे हैं वो अलग-अलग कई सारे स्थानों पर उग जाएंगे और साथ ही उनको स्वस्थ रूप से काफी सारा पोषण भी उपलब्ध हो पाएगा। तो व्यापक तरीके से उनको अंकुरित होने में मदद मिलेगी। अब आपके सामने एक सवाल ये है कि जो प्रकृति है या आपका जो नेचर है, वहां पर किसी भी पादप के फलों और बीजों का प्रकीर्णन होता कैसे है, है ना। ये जो शब्द आया प्रकीर्णन, अर्थात उनका फैलाव या उनका विस्तारित होना कैसे होता है, तो आप थोड़ा सा आराम से सोचो तो आपको समझ में आ जाएगा। पहली बात तो हवा के द्वारा या पवन के द्वारा हो रहा है, दूसरा आपको पता है जल के द्वारा हो रहा है, और तीसरा कैसे हो रहा है, जंतुओं के द्वारा, जो इन बीजों को, अब देखिए नेचर ने कुछ डिजाइन ऐसा बनाया है कि जब भी कोई नया फल लगता है, मान लीजिए कोई गूदेदार फल है, तो कोई जानवर या कोई जीव उसको आकर खाएगा। मान लीजिए कोई बंदर गया, उसने फल को तोड़ लिया और खा लिया और फल की गुठली ले जा करके कहीं और फेंक दी। इससे क्या हुआ, उसको भोजन भी मिल गया, लेकिन उस पौधे को क्या लाभ मिला कि उसका जो बीज है कहीं दूर जाकर गिरा, यानी प्रकीर्णित हो गया, और अब उसको अलग से उगने की या उपजने की संभावनाएं ज्यादा से ज्यादा मिल जाएंगी। ठीक है, तो एक फल है, एक मैं कहूँ एक सब्जी है सहजन, जिसे ड्रमस्टिक कहते हैं, या फिर मैपिल, ऐसे जो पादप है उनमें जो बीज होते हैं पंख युक्त होते हैं। ठीक है, तो वो जब भी कभी हवा आती तो हवा के सहारे उड़ते हुए चले जाते हैं और फिर किसी दूसरी जगह पर पहुंच जाते हैं। वहीं कुछ बीज ऐसे होंगे जो आराम से तैर सकते होंगे, है ना, तैरने में सक्षम होंगे, स्पंजी होंगे, ताकि दूसरे स्थानों तक जा सके। इसी तरह मैंने आपको बताया कि कुछ बीज ऐसे होते हैं जिसमें कांटे जैसी संरचनाएं होती हैं, ठीक है, ताकि किसी एक स्थान पर, किसी कपड़े पर, किसी जीव के शरीर पर वो चिपक जाएं। तो प्रकीर्णन के फिर अलग-अलग विधियां इस तरह से अपनाई जाती हैं। जैसे आप देखते हो सूरजमुखी के फल पर और मदार के रोमयुक्त बीजों के बारे में यहाँ पर आपके सामने इनके चित्र दिए हुए हैं। ऐसी जेंथियम, जैंथियम का पौधा आपके सामने है, यानी कुछ पौधे के फल झटके के साथ फट भी जाते हैं, ताकि जब वो फटे तो उसके अंदर मौजूद जो बीज है वो प्रकिरणित हो जाए और दूर दूर जाकर के गिर जाए। जैसे आप एग्जाम्पल देखो तो एरंड, क्या एरंड, बालसम, कुछ ऐसे पादप है जिनके अंतर्गत ये सभी प्रक्रियाएं घटित होती हैं। ठीक है, तो आज के टॉपिक में इतनी बातें इंपॉर्टेंट थी जो आपने सीखी हैं। अब आपने क्या-क्या सीख लिया है वो यहाँ पर दिया हुआ है, तो जल्दी से आप इसको समराइज कर सकते हो। जैसे सभी जीव अपनी किस्म को बनाए रखने के लिए जनन या गुणन करते हैं। पादप में जनन दो प्रकार से होता है, अलैंगिक और लैंगिक। तीसरा, अलैंगिक जनन की कुछ विधियां खंडन, मुकुलन और बीजाणु निर्माण और कायिक प्रवर्धन है। कौन-कौन सी अलैंगिक जनन की विधियां? खंडन, मुकुलन, बीजाणु निर्माण और कायिक प्रवर्धन। ये किसकी विधियां हैं? अलैंगिक जनन की। लैंगिक जनन में क्या होता है? नर और मादा युग्मकों का युग्मन होता है। कायिक प्रवर्धन में पत्तियां, तना और मूल जैसे कायिक भागों से नए पादप उगाए जा सकते हैं। किसमें? कायिक प्रवर्धन में। अर्थात ये कह रहा है कि पौधे के भागों से आप नए पौधे उगा सकते हो। पुष्प जो है पादप का जनन अंग है। क्या है? पादप का जनन अंग। एक लिंगी पुष्प में या तो नर होगा अथवा मादा जनन अंग होगा। द्विलिंगी पुष्प में नर और मादा जनन अंग दोनों ही हो सकते हैं या होते हैं। अब जो नर युग्मक है वो परागकणों के अंदर और मादा युग्मक बीजांड में पाए जाते हैं। क्लियर हो गया। अगला क्या है? किसी पुष्प के परागकोश से उसी पुष्प अथवा किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र तक परागकणों के स्थानांतरण का प्रक्रम परागण कहलाता है। इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे कहीं परागण की परिभाषा पूछ दी जाए तो लिख दीजिएगा। परागण दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण। स्वपरागण में क्या होगा? परागकण परागकोश से उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं। परपरागण में परागकण एक पुष्प के परागकोश से उसी प्रकार के दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं। जो परागण है वो पवन, जल और कीटों के द्वारा हो सकता है। नर और मादा युग्मकों का युग्मक निषेचन कहलाता है और निषेचित अंड युग्मनज कहलाते हैं। युग्मनज का विकास भ्रूण में होता है। ये बेसिकली वही सारे कोर पॉइंट हैं जो मैंने अभी आपको उदाहरण के साथ में समझाए हैं। कुछ आपके सामने अभ्यास प्रश्न है, जैसे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जनक पादप के कायिक भागों से नए पादप के उत्पादन का प्रक्रम क्या कहलाता है? ये आपको यहाँ भरना है, पीछे आपने खूब पढ़ा है। ऐसे पुष्पों में जिनमें केवल नर तथा मादा जनन अंग होते हैं, क्या कहलाते हैं? किस तरह के पुष्प? परागकणों का उसी अथवा उसी प्रकार के अन्य पुष्प के परागकोश से वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण का प्रक्रम क्या कहलाता है? नर और मादा युग्मकों का युग्मन क्या कहलाता है? बीजों का प्रकिरणन किसके किसके माध्यम से हो सकता है? कुछ बताना है आपको।
कुछ प्रश्न दिए हैं। अलैंगिक जनन की विधियों का वर्णन कीजिए, अलैंगिक और लैंगिक जनन के बीच अंतर बताना है, स्वपरागण और परपरागण के बीच अंतर बताना है। अब देखिए बहुत सारे बच्चे इस पर बहुत कंफ्यूज रहते हैं, स्वपरागण क्या है, परपरागण क्या है और बेसिकली परागण ही क्या है। अगर आप परागण पता कर पाओगे फिर तो आप स्व और पर पर जा पाओगे, है ना। चलिए, पुष्पों में निषेचन का प्रक्रम किस प्रकार संपन्न होता है। अगला क्या है, बीजों के प्रकीर्णन की विभिन्न विधियों का आपको वर्णन करना है। इसमें आपको मिलान करना है कॉलम ए का कॉलम बी से। तो मुकुल किस तरह के पौधे में या किस तरह के उसमें उपयोग किया जाता है, आंख कहाँ होती, खंडन कैसे होता है, पंख किसमें होते हैं और बीजाणु किसमें होते हैं। यहाँ पर आपको बताना है पादप का जनन भाग कौन सा होता है, है ना, पुष्प होता है। नर और मादा युग्मक के युग्मन से प्रक्रम, युग्मन का प्रक्रम क्या कहलाता है, है ना। अगला क्या है, परिपक्व होने पर अंडाशय किसमें विकसित हो जाता है, बीज में, पुंकेसर में, स्त्री केसर में या फल में, ये बताना है आपको। अगला क्या है, बीजाणु उत्पन्न करने वाला एक पादप जीव है, किस तरह का, गुलाब, डबल रोटी का फफूंद, आलू या फिर अदरक, ठीक है। तो इन सभी प्रश्नों के आपको उत्तर देने का प्रयास करना है। जहां पर लिखने वाले सवाल हैं उनको लिखने का अभ्यास जरूर कीजिए, ठीक है। तो आज के टॉपिक को यहीं विराम देंगे। कोई भी अगर आपके सामने प्रश्न आता है इनके अलावा जो आपसे सॉल्व नहीं होता तो आप स्पेशल क्लास ज्वाइन करके मुझसे सीधे लाइव इंटरेक्शन कर सकते हो। तो शाम को सात बजे स्पेशल क्लास होगी और नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, इसका टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, तो वहां से आपको टाइमिंग भी मिल जाएगी और उसका लिंक भी आप जाकर के क्लिक कर पाओगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिए। शुक्रिया।